खबर मथुरा के सौंख से, गंदे पानी से कस्बा सौंख के किसान परेशान। जब पूरा देश कोरोना महामारी से लड़ रहा है, वहीं दूसरी तरफ मथुरा के कस्बा सौंख के किसान गंदे पानी का निकास होने की वजह से परेशान हैं। आसपास के खेतों में पानी भरा हुआ है और फसलें नष्ट हो रही हैं। खेतों की तरफ पानी जाने वाले रास्ते भी जलमग्न हो रहे हैं। पूछने पर पता चला कि ये पानी कोई बरसात का नहीं है, बल्कि कस्बे का गंदा पानी है। किसान देवेंद्र ने बताया कि इस गंदे पानी के भरा होने के कारण हमारी खेतों में फसल नहीं हो पाई। गंदे पानी के निकास के लिए हमने स्थानीय प्रशासन को कई बार अवगत कराया। कुछ दिन के लिए नगर पंचायत प्रशासन ने ट्यूबवेल लगा पानी को कम किया, अब वो भी हटा लिया गया है। अभी तक इसका कोई भी स्थायी समाधान नहीं निकला। और दूसरे किसान हरी सिंह ने बताया कि जल भरा और लाइट के खंभे होने के कारण करंट से कई हादसे भी हो चुके हैं। कुछ दिन पहले ही करंट से भैंस मर चुकी है। किसानों का कहना है कि अगर जल्दी गंदे पानी की निकासी का समाधान नहीं किया गया तो हम सभी किसान भाई धरना प्रदर्शन करेंगे।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम देवेंद्र है।
कहाँ के रहने वाले हो आप?
सौंख के रहने वाला हूँ।
आपको क्या समस्या है यहाँ पे?
समस्या गंदे पानी की समस्या है साहब हमारे।
तो आपके खेत वगैरह हैं यहाँ पे?
हाँ खेत हैं साहब।
तो फसल वगैरह कुछ?
कुछ नहीं होता, गंदे पानी नहीं होने देता।
तो प्रशासन से आपने कुछ मांगे रखी हैं इसके समाधान के लिए?
प्रशासन से कहा, हमने चेयरमैन साहब से किया तो चेयरमैन साहब कह रहे नहीं करा देंगे करा देंगे, अभी तक तो कोई समाधान इसका हुआ नहीं है अभी।
अब क्या चाहते हो आप?
अब हम तो यही चाहें साहब, सब समाधान होना चाहिए अब।
किस किस चीज़ का समाधान होना चाहिए?
हमारा बस खेतों में पानी ना आए, गंदे पानी।
ये पानी जो गंदा पानी आता है, ये कहाँ का आता है?
ये पूरे कस्बे का पानी आता है।
तो इसके निकासी के लिए पहले भी प्रयास किए गए हैं क्या?
खूब प्रयास किए,
तो उसमें कोई समाधान नहीं हुआ?
कहीं नहीं निकला, कोई समाधान नहीं हुआ।
ठीक है।
क्या नाम है बाबा आपका? नाम क्या है?
हरी सिंह।
ये जो आपके खेतों में पानी भर रहा है, कितने दिनों से भर रहा है और क्या समस्या है?
हाँ हाँ खेत में पानी भर रहा साहब।
तो यह लेके तुमने कोई तो कही कि ना कही?
हैं?
या पानी की कोई तो कही कि ना कही पानी भर रहा हो खेतन में?
कछु ना है ये बात चेयरमैन की।
तो कोई सुनवाई वही के ना वही फिर तुम्हारी?
कोई सुनाई ना है रही।
तुम्हारे खेत हैं यहाँ पे कोई फसल वगैरह है आपकी?
खेत है मेरो ये।
अच्छा तो यहाँ।
इंजन ठाड़े मशीन ठाड़ी है ये।
अब का चाहे तुम, अब का चाह रहे हैं?
अब ये चाह रहे हैं कि भाई पानी बंद रह जाए तो हमारे धान है जाए नहीं धान करेंगे ये चाह रहे हैं हम।
पानी निकल जाए यहाँ से।
पानी नहीं निकल जाए तो तो बच जाएँगे, नहीं बचे ना।